हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence tutor में। आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे इंडियन Navy SSR और डबल ए के लिए साइंस के प्रैक्टिस सेट नंबर वन को। आपके साइंस में फिजिक्स के टॉपिक्स पढ़ने हैं, यानी फिजिक्स में जो भी आपके क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ में पढ़ने हैं जितने सारे टॉपिक्स, जैसे कि आपको यूनिट एंड डायमेंशन हो गए, काइनेमेटिक्स हो गए, न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन हो गए, वर्क एनर्जी पावर हो गए, और आपके और भी इलेवेंथ के सारे टॉपिक्स, और साथ ही साथ ट्वेल्थ के आपके इलेक्ट्रोस्टैटिक, आपके मैग्नेटिज्म और भी आपके जैसे करंट इलेक्ट्रिसिटी हो गए, अल्टरनेटिंग करंट हो गए, इन सभी चीज़ों से आपके जो इलेवेंथ ट्वेल्थ में जो टॉपिक्स हैं, आपके जो चैप्टर्स हैं, उन सभी को फिजिक्स में पढ़ना है। और आपके साइंस में आपके आते हैं कुछ कंप्यूटर साइंस के, क्या बच्चे, कुछ कंप्यूटर साइंस के कुछ टॉपिक्स और आपके कुछ बायोलॉजी के टॉपिक्स और कुछ आपके केमिस्ट्री के टॉपिक्स, ठीक है। तो ये सारे पूरे कंबाइंड टॉपिक्स मिला के, इस पूरे कंबाइंड सब्जेक्ट मिला के आपको साइंस का नाम दिया गया है आपके S S R double A के लिए। और इस साइंस में सारे कंबाइंड टॉपिक से आपको सारे कंबाइंड आपके सब्जेक्ट से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो सारे चीज़ों को यहाँ पे हम कवर, कवर करेंगे, सो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Metals and non metals. ये आपके केमिस्ट्री का टॉपिक्स है। Metals and non metals खत्म होने के बाद कुछ हम आपके फिजिक्स के टॉपिक को स्टार्ट करेंगे, फिर आपको इसी तरह कंबाइंड टॉपिक्स करके पढ़ाएंगे ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं वीडियोज़ को। और आपको इस वीडियो में आपको बता दें कि इससे पिछले हैं हम, हमने जो वीडियो दिया आपके Navy के लिए वो आपका मैथ्स से रिलेटेड था, और मैथ्स में लगभग हमने आपके लगभग twelfth practice set, twelve practice set हमने करवा दिया है, तो जाकर उन्हें भी आप जरूर देखें। समय समय से टाइम टू टाइम आपको सारे टॉपिक, सारे आपके सब्जेक्ट करवाया जाएगा, सो आपको बिल्कुल टेंशन लेना नहीं है। बस बच्चे आपको इतना ही बोलेंगे कि आप हमें सपोर्ट करें ताकि हम और जल्दी से जल्दी आपका सिलेबस कवर करने की कोशिश करें, ठीक है। जितना ज़्यादा आपका रिस्पॉन्स आता है उतना ज़्यादा मेहनत किया करता है कोई भी टीचर आपके लिए, और उतना ज़्यादा अच्छे से अच्छे कंटेंट आपको प्रोवाइड करवाता है। वो हमेशा टीचर, कोई भी टीचर हमेशा चाहता है कि बच्चे उसका जितना ज़्यादा से ज़्यादा उसको रिस्पॉन्स दे, जितना ज़्यादा से ज़्यादा उसको वॉच करे, वो क्या करेगा, उतना ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए और मेहनत करता है, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियोस को, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और वीडियो में बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, the most abundant metal in the earth crust. देखिए आपको सारे वीडियोज़ में लगभग फाइव क्वेश्चन आपको यहाँ पे करवाए जाएंगे, ठीक है। कितने क्वेश्चन, लगभग फाइव क्वेश्चन करवाए जाएंगे। जैसा आपका रिस्पॉन्स रहेगा उसके अनुसार आपका क्वेश्चन का अमाउंट भी बढ़ाया जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि the most abundant metals in the earth crust, आपके अर्थ क्रस्ट में यानी पृथ्वी की पपड़ी में सबसे प्रचुर धातु है, यानी पृथ्वी के अर्थ क्रस्ट में आपका सबसे मोस्ट अबंडेंट मेटल यानी सबसे ज़्यादा अमाउंट में कौन सा मेटल पाया जाता है, ठीक है। तो याद रखिए कि मोस्ट अबंडेंट मेटल जो होता है वो एल्युमिनियम होता है। एल्युमिनियम को मोस्ट अबंडेंट मेटल माना गया है। कहा जाता है कि एल्युमिनियम जो है वो क्या है, सबसे ज़्यादा मात्रा में आपके अर्थ क्रस्ट में पाया जाता है, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कहा जा रहा है the poorest conductor of heat among metal is, धातुओं के बीच गर्मी का सबसे खराब कंडक्टर है। देखिए पुअरेस्ट कंडक्टर यानी देखिए आपने पढ़ा होगा कंडक्टर और इंसुलेटर, क्या पढ़ा होगा, कंडक्टर और इंसुलेटर, ठीक है। कंडक्टर जो क्या होता है ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाता है, इंसुलेटर क्या करता है इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करने से रोकता है, ठीक है। ये क्या करता है, ये बाधा देता है, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्शन में। तो पुअरेस्ट कंडक्टर, सबसे खराब कंडक्टर हीट का देखिए एक कंडक्टर जो होता है वो इलेक्ट्रिसिटी को और साथ ही साथ आपके हीट को दोनों को क्या करता है, कंडक्ट करवाता है। और ये जो इंसुलेटर होता है ये क्या करता है बच्चे आपका इलेक्ट्रिसिटी और साथ साथ आपके कौन सा हीट दोनों को क्या करता है, दोनों को फ्लो होने में क्या करता है, रोकता है, ठीक है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि पुअरेस्ट कंडक्टर आपको बताना है हीट का इन सभी में से। तो इसका कौन सा ऑप्शन होगा, इसका ऑप्शन है बच्चे ऑप्शन नंबर ए, यानी जो लीड होता है, लीड जो होता है जिसे हम पीबी के नाम से डिनोट करते हैं, इसका सिंबल होता है पीबी, ठीक है। तो उसको क्या कहते हैं, आपका जो होता है ये पुअरेस्ट कंडक्टर, क्या होता है बच्चे आपका पुअरेस्ट कंडक्टर होता है, ठीक है। जितना बड़ा सुनिएगा बातों को उतना ज़्यादा आपको याद करने का आपको क्षमता बढ़ेगा, ठीक है, उतना ज़्यादा आपको याद रहेगा। देखिए आप स्किप करके भाग जाते हैं वो सही नहीं है, ठीक है, मानते हैं आप इसको बाद में आप पढ़ लीजिएगा, लेकिन देखिए आपको क्या होता है कि जितना बार बार सुनिएगा उतना ज़्यादा आपको याद रहने का इसका पॉसिबिलिटी बढ़ता है, ठीक है। तो क्या होता है, पीबी जो होता है पुअरेस्ट कंडक्टर होता है आपका हीट का। इसके लिए हम इसको बार बार एक बात को तीन बार चार बार बोलते रहते हैं ताकि आपके दिमाग में सेट हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है which property of metal is used for making bells and string of musical instrument like sitar and violin. इन सभी में से कौन सा ऑप्शन है, इसमें से कहा जा रहा है कि जो आपका जो मेटल का प्रॉपर्टीज होता है, कौन सा ऐसा मेटल का प्रॉपर्टीज होता है जिस कारण से हम उस मेटल को बेल्स यानी आपका जो घंटी होता है उसको और आपके स्ट्रिंग्स यानी इसका जो तार जो होते हैं म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के, जस्ट लाइक आपके सितार हो गए, वायलिन हो गए, इन सभी में उसका यूज किया जाता है, ठीक है। फिर से पढ़िए, मेटल के किस प्रॉपर्टीज़ को आपके बेल बनाने में यानी आपको घंटा बनाने में यूज किया जाता है और साथ ही साथ इंस्ट्रूमेंट के, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के रूप में उसका स्ट्रिंग में यूज किया जाता है, ठीक है। तो बताइए कौन सा उसका मेटल और कौन सा उसका प्रॉपर्टी होता है मेटल का। तो मेटल का जो प्रॉपर्टी होता है सोनरस प्रॉपर्टी, ठीक है। सोनरस प्रॉपर्टी जो होता है मेटल का, इसको क्या किया जाता है आपको बेल के रूप में और आपको स्ट्रिंग के रूप में, जैसे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट में सितार और वायलिन को के रूप में इसको यूज किया जाता है। देखिए इस प्रॉपर्टी के अनुसार यह देखा जाता है मेटल में कि हमारा जो मेटल है उसमें आपका सोनरस प्रॉपर्टी यानी उसका अच्छा एक पार्टिकुलर कुछ बढ़िया कुछ डिफरेंट साउंड मिल रहा है या फिर नहीं मिल रहा है, ठीक है। सोनरस कहने का मतलब ही हमें साउंड के बारे में यह बताता है। ये आपका एक क्या है, एक साइंटिफिक टर्म है, आपको कह सकते हैं फिजिकल कोई टर्म है, फिजिक्स का टर्म है। सो इस कारण से आपको इसका प्रॉपर मीनिंग आपको जानना पड़ेगा, तभी आप इसका मीनिंग बता सकते हैं। तो सोनरस का मीनिंग होता है यहाँ पे कि आपका किसी भी मेटल का सोनरस प्रॉपर्टी यानी उस मेटल में जितना ज़्यादा अच्छा सोनरस प्रॉपर्टी रहेगा वो उतना आपको बेल के रूप में कोई इंस्ट्रूमेंट के रूप में उसको यूज किया जाएगा, ठीक है। इसमें क्या देखा जाता है कि आपका कितना अच्छा साउंड हमें उस मेटल से मिल रहा है, ठीक है। तो ये हम सोनरस प्रॉपर्टीज़ में देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है A L two O three, क्या है A L two O three plus two N A O H. कहा जा रहा है कि A L two O three, ठीक है, plus two N A O H, ये आपका कौन से आपके मेटल को देगा, कौन से धातु को, कौन से कंपाउंड को यहाँ पे देगा, आपको ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं आपको, इस कारण से हमने ये बताया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे लिखा है अल्मोनियम का ऑक्साइड है, A L two O three है, और यहाँ पे क्या है आपका plus two N O H है, goes into dash plus क्या है H two O, dash plus H two O, ठीक है। तो यहाँ पे होगा आपका, देखिए ये आपका हो जाता है N A L O two, क्या होता है N A L O two बनता है सोडियम, क्या है सोडियम है, एक सेकेंड रुक जाइए, एन ए है, ए एल है और आपका ओ टू है, N A L O two और फिर क्या होता है बच्चे, टू एच टू हमारा निकल जाता है, ठीक है। N A L O two फिर टू एच टू ओ निकल जाता है, ठीक है। ये एन ए जो होता है ये ए एल आपका ओ टू से कंबाइन करके आपका वाटर का रिमूवल करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, which of the following pairs will give displacement reaction. इन सभी में से कौन सा पेयर है जो कि हमें डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन देता है, ठीक है। तो देखिए ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन जो होता है वो खासकर मेटल के रूप में, मेटल के साथ यूज किया जाता है, मेटल के, के साथ रिएक्शन करवाने के दौरान यूज किया जाता है। और इस डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का मतलब क्या होता है ये हम आपको बताएंगे। पहले इस, इस क्वेश्चन का पार्टिकुलर हम आंसर जान ले पहले। तो यहाँ पे लिखा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी डिस्प्लेसमेंट प्रतिक्रिया देगी, कौन सा जोड़ी यानी कौन सा आपका मेटल जो होगा, कौन सा इसमें से पेयर जो है वो आपका डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन देगा, ठीक है। तो इसका आंसर होगा कौन सा, ऑप्शन नंबर बी, यानी A G N O three, A G N O three का सॉल्यूशन है। फिर क्या है, प्लस में आपका कॉपर, क्या है बच्चे आपका कॉपर मेटल है, ठीक है, ठीक है, कॉपर मेटल है, ये आपका, आपका क्या होगा, आपका डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन देगा, ठीक है। क्या करेगा ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन आपका देगा, ठीक है। देखिए तो <clears throat> इसमें क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में क्या होता है, जैसे आपका, जैसे ये आपका कोई कंपाउंड ए है, ठीक है, जैसे देखिएगा इस डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन को आप समझा देंगे फिर आपको यहाँ पे आंसर लिख पाइएगा, देखिए, ठीक है। तो पहले यहाँ पे आपको बता दें, यहाँ पे लिखिएगा नोट करके, थोड़ी देर रुक जाइए मार्क, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या होता है कि ए प्लस क्या होता है हमारा बी सी चला जाता है किसमें, आपका यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट होता है, यानी एक मेटल क्या करता है दूसरे मेटल को डिस्प्लेस कर देता है। जैसे यहाँ पे एक मेटल ए है और एक मेटल बी है, ये क्या करता है डिस्प्लेस कर देता है, ये बी को हटा देता है और खुद क्या करता है सी से रिएक्ट कर जाता है, ठीक है। तो देखिए ये हो जाता है आपका ए सी और फिर क्या हो जाता है आपका बी हो जाता है, ठीक है, ए सी हो जाता है, फिर क्या हो जाता है आपका बी हो जाता है। तो यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होता है। देखिए डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में क्या होता है कि एक मेटल क्या करता है अदर मेटल को डिस्प्लेस, डिस्प्लेस करता है, ठीक है। यहाँ पे हम आप बोल सकते हैं कि आप यहाँ पे बोल सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे आप बोल सकते हैं कि मोर रिएक्टिव मेटल जो होता है वो क्या करता है लेस रिएक्टिव मेटल को डिस्प्लेस कर देता है, या फिर कहें एक मेटल दूसरे मेटल को डिस्प्लेस करता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि A G N O three plus copper है, तो आप इसको अगर ए मानते हैं और ये हमारा क्या है बी और सी है, जैसे ए जी सिल्वर है, ये इसको बी माना है, एन ओ थ्री को हमने सी माना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ए है, बी है, सी है, तो ये क्या करेगा ए आपको बी को हटा देगा, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा सी यू एन ओ थ्री हो जाएगा, क्या होगा सी यू एन ओ थ्री, ठीक है। देखिए सी यू एन ओ थ्री का होल ट्वाइस हो जाना चाहिए, ठीक है। कॉपर का copper C U N O three का होल ट्वाइस, फिर, फिर प्लस हो जाएगा और यहाँ क्या हो जाएगा आपका, ये आपका ए जी बाहर आ जाएगा, क्या हो जाएगा ए जी बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो ए जी पे प्लस चार्ज होता है, प्लस वन होता है, और कॉपर पे क्या होता है प्लस टू होता है, इस कारण से हमने यहाँ पे आपको यहाँ पे होल ट्वाइस लिखा है, ठीक है। तो सी यू एन ओ थ्री का होल ट्वाइस प्लस क्या होगा ए जी हो जाएगा, यानी एक मेटल दूसरे मेटल को डिस्प्लेस कर दिया था, ये आपका डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हुआ। तो ये आपके मेटल्स नॉन मेटल्स का थोड़ा बेसिक था यहाँ पे, और नेक्स्ट आने वाले आपके टॉपिक्स में, नेक्स्ट आने वाले प्रैक्टिस सेट्स में हम आपके जो metals and non metals topic है उससे रिलेटेड और भी अच्छे अच्छे आपको क्वेश्चंस यहाँ पे करवाया जाएगा, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय।